हाय एवरीवन, सो आज इस वीडियो के अंदर यार डिस्कस करते हैं Basic Computer Engineering के top 5 important questions, ठीक है, क्योंकि यार काफ़ी बच्चों की डिमांड थी एंड ये लास्ट एग्ज़ाम है, ठीक, तो ये एग्ज़ाम कल होने वाला है। जिनका भी Basic Computer Engineering है तो यार ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। एंड इस वीडियो के अंदर यार डिटेलिंग में अपन जानेंगे कि ऐसे कौन से पाँच इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्ज़ाम के अंदर ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। एंड होप करता हूँ कि आप लोगों ने थोड़ा बहुत बेसिक कंप्यूटर के बारे में पढ़ लिया होगा, ठीक है। पाँचों यूनिट डिस्कस कर लिए, पाँचों यूनिट में क्या इंपॉर्टेंट है वो डिस्कस कर लिया, लिंक डिस्क्रिप्शन में वीडियो का। So if you are interested go and check all the videos, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, इंपॉर्टेंट भी मिल जाएँगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, दोनों वीडियो डली हुई है, जाके चेक कर सकते हो true Engineer चैनल के अंदर। तो अपना काम है कि भैया इंपॉर्टेंट आपको बताना, ठीक है। तो मैंने फाइव इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रखे हैं, बट मैं होप कर रहा हूँ कि आप इससे ज़्यादा भी पढ़ के जाएंगे, Unit Wise Important questions भी लगा के जाएंगे, ठीक है। दोनों डली हुए लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर लेना, क्योंकि पाँच ही क्वेश्चन नहीं आते पेपर में, पेपर में बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इतने समझदार हर एक बंदा है। तो स्टार्ट करते हैं भाई, पहला क्वेश्चन क्या है भैया वो बता दो। पहला क्वेश्चन है भाई procedural objected, procedural objected oriented programming versus object oriented programming, मतलब O O P versus P O P, ठीक है। डिफरेंस बिटवीन आ सकता है इसके ऊपर, हालांकि क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सिंपल है बट ये बेसिक ही है, सब्जेक्ट का नाम ही Basic Computer Engineering एंड उसके अंदर ये क्वेश्चन आ सकता है object oriented programming versus procedural objected programming. So इसका डिफरेंस बिटवीन तैयार करके रखना, एटलीस्ट सेवन पॉइंट्स पढ़ के जाना, ठीक है, क्योंकि स्टार्टिंग में हर एक बच्चे को इसके बारे में आइडिया नहीं रहता फर्स्ट ईयर के बच्चे को। हालांकि अगर आप डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम पढ़ लेते हो थर्ड सेम के अंदर तो आपको बहुत ही अच्छी तरीके से पता चल जाता है डिफरेंस क्या है दोनों में, O O P versus P O P के अंदर। बट अभी आप फर्स्ट ईयर के हो तो I think आपको इतना क्लियर नहीं होगा, तो इसीलिए कह रहा हूँ कि डिफरेंस बिटवीन इसके सेवन पॉइंट्स ज़रूर पढ़ के जाना। कहाँ से पढ़ोगे? गूगल करके पढ़ोगे, गूगल में लिखो P O P versus O O P आ जाएगा, ठीक है। समझ में आई बात? तो ये हुआ अपना पहला क्वेश्चन, ओके, क्लियर होता है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है। आगे बात करते हैं भाई, आगे जो सेकंड नंबर का क्वेश्चन है, सेकंड नंबर के क्वेश्चन की बात करूँ तो भैया सीपीयू रजिस्टर है ना, सीपीयू में कितने टाइप के रजिस्टर्स हैं पढ़ने पड़ेंगे, क्वेश्चन आ रहा है ये, सीपीयू रजिस्टर तैयार करके रखना। हालांकि थोड़ा सा, थोड़ा सा ज़्यादा आपका यहाँ पे दिमाग लग सकता है, बट यार मैं बताऊँ तो सीपीयू रजिस्टर्स मतलब ठीक है करोगे, थोड़ा सा ज़्यादा दिमाग लगेगा, थोड़ा सा टफ लगेगा, बट पेपर के अंदर एक क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो ट्राई करना कि सीपीयू रजिस्टर्स भी आपका कंप्लीट हो, इसीलिए इसको टॉप फाइव के अंदर रखा गया है। इसके इंपॉर्टेंस अलग-अलग हैं यार, है ना, तो अलग-अलग चीज़ें हैं, इसीलिए सभी, सभी क्वेश्चंस की अलग-अलग वैरायटी है।
ठीक, टॉप फाइव के अंदर चले जाना, ये आपको बहुत हेल्प करेगा एग्जाम पेपर से पहले देख के जाओगे तो। तो मैंने दो क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, object oriented versus procedural objected, ठीक है। दूसरा हो गया सीपीयू रजिस्टर्स, ओके। अब मैं बात करता हूँ यार क्वेश्चन नंबर थर्ड की, जो कि वीडियो के अंदर होने वाला है। थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो ओ एस आई मॉडल, ठीक है, ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन मॉडल, जिसको ओ एस आई मॉडल कहते हैं, ये आपका Computer Network वाले यूनिट का पार्ट हो जाएगा, जो कि Basic Computer Engineering के अंदर आता है। इसके अंदर आप ओ एस आई मॉडल्स पढ़ने वाले हो, इसके अंदर seven layer of O S I model भी पढ़ने वाले हो, तो ये पूछा जा सकता है, दोनों चीज़ें पढ़ के जाना। इसके अलावा T C P I P model भी इंपॉर्टेंट है। अगर ओ एस आई पढ़ ली है, seven layer of O S I पढ़ लिया है, तो टी सी पी I P बहुत ही मजाक लगने लगेगा, बहुत ही मजाक, ठीक है। आप लोगों के लिए यार मैं वीडियो बनाने के लिए फुल ऑन ट्राई करूँगा ओ एस आई और T C O S I model के ऊपर, ठीक है, एंड इसकी लेयर्स के ऊपर। सो इंटरेस्टेड बच्चा है भाई कमेंट कर सकता है, ठीक है, बाकी आप लोग के ऊपर है। देन मैं बात करता हूँ अपना कौन से नंबर का क्वेश्चन भैया, फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है ना। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन क्या है भैया वो बता दो। देखो अपन ने तीन डिस्कस तो कर ही लिए हैं, O O P versus P O P, C P U registers, O S I model, ठीक है, तीन कंप्लीट हो चुके हैं, तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, तीनों में से कोई छोड़ना नहीं है। O S I model, seven layer of O S I model, comment करना, ये वीडियो मिल जाएगी, फुल ऑन डिटेलिंग में मिल जाएगी, true Engineer चैनल के अंदर मिल जाएगी, ठीक है, आप कमेंट करके बता सकते हो, आप लोगों के लिए सब कुछ। तो अब बात करते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है अपना कंस्ट्रक्टर हो गया एंड डिस्ट्रक्टर हो गया, ओके, क्लियर होती है बात। तो कंस्ट्रक्टर एंड डिस्ट्रक्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Object Oriented Programming का ये पार्ट है, ओके। इसके अलावा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में आपको इनहेरिटेंस एंड पॉलीमॉर्फिज्म भी पूछा जा सकता है, दोनों ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। बट अपने पास सिर्फ पाँच क्वेश्चंस देने थे, तो यार पाँच क्वेश्चन अब मेरे अंदर वो हो जाता है कि मैं कौन कौन से पाँच ढूंढ के दूँ, तो यार हो सकता है पाँच से छः हो जाएँ, बट सभी इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। मैंने क्या बताया, फोर्थ नंबर का जो क्वेश्चन है वो है भैया कंस्ट्रक्टर हो गया एंड डिस्ट्रक्टर्स हो गया, ये आपको बताना है, या फिर हो सकता है टाइप्स ऑफ कंस्ट्रक्टर पूछा जा सकता है, या तो फिर इनहेरिटेंस पूछा जा सकता है, या पॉलीमॉर्फिज्म पूछा जा सकता है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही इंपॉर्टेंट। एंड पॉलीमॉर्फिज्म में भी वर्चुअल फंक्शंस पूछा जा सकता है। सो, अगर आपके पास समय है, लिंक डिस्क्रिप्शन में Object Oriented Programming की, ये सब ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ, जाके चेक कर लेना। Object Oriented Programming करके डिस्क्रिप्शन में एक आ रहा होगा प्लेलिस्ट, वो जाओ पढ़ लो, काम ख़त्म, ओके। तो यहाँ पे तो अपन ने बात कर ली कंस्ट्रक्टर और डिस्ट्रक्टर की, मतलब हो गया फोर्थ नंबर का क्वेश्चन तैयार। अब बात करते हैं लास्ट क्वेश्चन की। तो लास्ट क्वेश्चन अपना डेटाबेस आर्किटेक्चर, ठीक है।
समझ में आता है? लास्ट क्वेश्चन क्या अपना? डेटाबेस आर्किटेक्चर। ओके, तो डेटाबेस आर्किटेक्चर भी इंपॉर्टेंट है, इसमें थ्री टायर आर्किटेक्चर ज़्यादा पूछा जाता है एंड इसी के ऊपर आजकल वर्किंग होती है सारे डेटाबेस मॉडल्स की। तो डेटाबेस आर्किटेक्चर तरीके से पढ़ के रखना एंड आई होप कि आपको ये पांचों क्वेश्चंस बहुत ही पसंद आए होंगे। इसमें से अगर किसी को ज़्यादा मेहनत करनी है तो यार दो चीज़ों में करनी है, O S I, seven layer of O S I, T C P I P model, और दूसरी चीज़ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के सारे कॉन्सेप्ट, जिसमें कंस्ट्रक्टर आ गया, object oriented versus procedural object आ गया, क्लास आ गई, ऑब्जेक्ट्स आ गया, इनहेरिटेंस आ गया, पॉलीमॉर्फिज्म आ गया, वर्चुअल फंक्शन आ गया, ठीक है। तो ये बहुत ही सारे क्वेश्चंस हैं, इनमें हर एक साल में कुछ ना कुछ नया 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 पूछा जाता है। मतलब कभी इनहेरिटेंस पूछ लेगा तो कभी कंस्ट्रक्टर डिस्ट्रक्टर पूछ लेगा, कभी कंस्ट्रक्टर डिस्ट्रक्टर पूछ लिया तो पॉलीमॉर्फिज्म पूछ लेगा, तो इनमें वेरिएशन होते रहते हैं। स्टैंडर्ड क्वेश्चन आपके सामने बता दिए। देखो मैक्सिमम बच्चे जो हैं सी एस के स्टूडेंट्स हैं, True Engineer के, ठीक है। तो यार ऐसी बात है कि टॉप फाइव तो ठीक है, आप लोग की हेल्प तो करेंगे ही ये क्वेश्चंस, बट मैं सोच रहा हूँ कि यार आप लोग थोड़ा इसमें एफर्ट ज़्यादा मारो, बिकॉज आपका सब्जेक्ट ही कंप्यूटर इंजीनियरिंग है, computer science है या फिर आईटी है। तो यार ये सब्जेक्ट आपको आगे चल के बहुत हेल्प होने वाली है। तो इसमें आप थोड़ा बहुत अभी से तैयारी कर लोगे, थोड़ा अच्छे से पढ़ लोगे तो आगे चल के पूरा हेल्प होने वाला है। एंड कोडिंग वाला पार्ट भी इसके अंदर आपको मिलेगा। तो इंटरव्यूज़ के अंदर भी यही सारे क्वेश्चंस पूछते हैं, तो ट्राई करना है कि थोड़ा अच्छे से पढ़ो। एंड अगर किसी को डिटेलिंग में चाहिए, डिटेलिंग में पढ़ना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, पहला है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का, दूसरा है Computer Network का। Computer Network आप लोग के लिए आज वीडियो डाल दूंगा, अगर आप लोग सपोर्ट दोगे या फिर अपना पढ़ना चाहते हो तो Computer Network का वीडियो लेक्चर देख सकते हो, ठीक है। बाकी आप लोग के ऊपर है, आप लोग मैक्सिमम जितनी प्रैक्टिस कर सकते हो उतना ट्राई करो, ठीक है। आज समय है, हालांकि ज़्यादा टाइम है नहीं, बट इतना मैं बता देता हूँ कि ये जो पाँच से छः क्वेश्चन मैंने डिस्कस किए हैं, पाँच ही किए हैं लगभग, तो ये जो ट्राई करना कि सबसे पहले ख़त्म कर लो आप फटाफट इन सभी को अच्छे से प्रिपेयर कर लो। एंड उसके बाद समझ रहे हो Object Oriented Programming पूरा पढ़ सकते हो तो बढ़िया ही है, जितना समझ में आ रहा है उतना पढ़ के ख़त्म करो, ठीक है। Computer Network में ज़्यादा फेमस क्वेश्चन हर बार का फेमस है O S I, seven layer of O S I and T C P I P. O S I model और T C P I P model ये दो तरीके के हैं। ओ एस आई में एक seven layer of O S I पूछा जा सकता है। सेवन लेयर कौन कौन से, एप्लीकेशन हो गया, प्रेजेंटेशन हो गया, सेशन हो गया, ठीक है, उसके बाद ट्रां, ट्रांस, ट्रांसपोर्ट हो गया, ठीक है, फिर हो गया नेटवर्क, डेटा लिंक, फिजिकल, ठीक है, इस तरीके से आएगा seven layer of O S I. I think आप लोग को क्लियर हो गया होगा। एंड किसी को भी डिटेलिंग में जानना है, किसी को भी कुछ भी पूछना है तो यार बिल्कुल कमेंट कर सकता है वीडियो के नीचे, या फिर True Engineer मेल के अंदर मेरे को मेल कर सकता है, ठीक है। रिस्पॉन्ड करूंगा, ट्राई करूंगा आप लोगों के जो आ रहे हैं मैसेज या फिर क्वेरीज, डाउट्स वगैरह, उसका ट्राई करूंगा जल्द से जल्द रिस्पॉन्ड कर सकूं। बाकी आप लोग अपने एंड से ट्राई करो, मैक्सिमम जितना पढ़ सकते हो पढ़ लो।